हालो मोदी जी के सेंट्रल विस्ता पे खुशो सेंट्रल विस्ता के अंतरगत ये इंडिया गेट के पास सरोवर का मनोरम द्रस है अब हो गएऑ हंट्रल विस्ता गडी में हमता है इंडिया आज पास नहीं वहां किया हे इन्या इन्हों से पाणि में पर्वेस ना करें क्या काम करते हैं आपत पर चले चाहँ तक है आप एक साल होने जा रही चाहते हैं अब एक शाल की लग बहु और चले हैंसा है तो मोदी जी खुछ रहा है? तो आपकी तो भई तो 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 कि फोटे जो अरता है प्टें तो मोदी जी कुछ रहेंगे सारी जंका रहेंगे कि भूस अम्हार हमारे मारत की बाड़ी हम लोग गड़ीवाद मी को अच्रा सुपगा जा जाएमें उनको रहेंगे उनको नहीं को तो दो दो हो जाएगे हम अपना बहलेंगे आपका यापका राष्टपती भवन की ओर से विजय चौक से जब हम इंडिया गेट को चलते हैं तो बहुत ही मनुहारी द्रस्य है बीच में गोल चक्कर पर एक सड़क आती है उस सड़क के पार उस तरफ इंडिया गेट है और इंडिया गेट से थोड़ा सा ही आगे नेताजी सुवास चंद्र बॉस की प्रितिमा का अनावरण किया गया है लगाई गई है प्रितिमा जो बीच में से इंडिया गेट के बीच में से जिसकी थोड़ी सी जलक मिलती है बहुत ही सुन्दर विहंगम द्रस्य है और इसे देखकर बहुत ही आनंद की अनुबूती हो गई है सेंट्रल गिस्ता प्रोजेक्ट वास्तम में एक बहुत ही सुन्दर ब्रोजेक्ट है और सरकार ने इसको बड़ी ही करीने से खूपसूर्ती से और अच्छी तरीके से बनाया है इंडिया गेट के आस-पास बहुत ही सुन्दर घास लगाई गई है बगीचों में जहां पर लोग चहल कदमी कर सकें, घूम सकें और बहुत ही खुसी कानवब कर सकें आपस में लोग मस्ती करते हैं यहां पर आकर खेल रहें, कूंद रहें, अपनी खुसी व्यक्त कर रहें हैं और ये बहुत ही लोगों को पसंद आ रहा है गगन को छूता हुआ इंडिया गेट और उसके बीच में से जलक मिलती है नेताजी सुवास्चंद बॉस की प्रतिमा की बहुत ही अदुबुद द्रस्य है लोग यहां आकर फोटो खिचा रहे हैं आजाद हिंद फोच के संस्थापक क्रांतिकारी नेताजी सुवास्चंद बॉस की प्रतिमा देखकर दिल में जोस और उमंग भर जाती है लोग यहां आकर इंडिया गेट और नेताजी सुवास्चंद के बीच जो प्रतिमा के बीच में जो खड़े होकर फोटो खिचा रहे ह और साथ ही हमारे अमर सहीद को याद कर रहे हैं जगए जगए सुन्दर तरुन ताल बनाए गए हैं जिनके बीच में फवारे लगाए गए हैं और उन फवारों के अंदर से बहता हुआ पानी बहुत ही उर्जा कानभब देता है बहुत ही सुन्दर दिर्थ से देता है अंडर पास का रास्ता, सीड़िया भी हैं और सीधा सीधा स्लॉप भी है जिस पे आप आराम से उतर सकते हैं, उतरने के साथ साथ रोड क्रोस करने के लिए किसी भी तरह की कोई दिक्त नहीं होती है, सैकडों की भीड रोज रोड क्रोस करती थी, वो अब इस अंडर पास के सह की बहुत ही सुगम जगए है चेकिंग की विवस्ता है साथ साथ अंडर पास के अंदर आपको पूरे सेंट्रल विस्ता प्रोजक्ट के बारे में बहुत सारी तस्वीरों के माध्यम से या पोश्टर्स के माध्यम से जानकारी मिल जाएगी कि सेंट्रल विस्ता के अंदर क्या क्या है यह बहुत सारे जो पोश्टर देख रहे हैं यह लगे हुए हैं इनके जरीए बताए गया है पूर्या सेंटल विस्ता प्रोजेक्ट तो यहां आप काफी कुछ जानकारी हासिल कर सकते हैं अंडर पास काफी हवादार है और प्रोशनी की भी पूर्ण विवस्ता है और काफी बड़ा है जिससे प्यादल यात्रियों को किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी इंडिया गेट के आसपास का जो छेत्र है वहाँ पर मकमली घास बिचा दी गई है इतनी अच्छी घास है को उस पर चलने का अलग ही आनंद है और पूरे विजय चौक तक ऐसी घास बिचा दी गई है जहां पर लोग चल रहे हैं आराम से बैठ रहे हैं बैठ कर पिकनिक मन आ रहे हैं बच्चों के साथ परिवार के साथ आ रहे हैं फोटो खीच रहे हैं एक तरफ विजय चौक राष्ट पति भवन और दूसरी तरफ इंडिया गेट का सुन्दर द्रस और इंडिया गेट के द्रस के पीछे ही निता जी सुभास चंद्र बौस की प्रतिमा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है इसमें दी गई जानकारी आपको लाभु प्रद और अच्छी लगी है और आपको लगता है कि ऐसी और वीडियो मिली चाहिए तो मिनी संसत चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए वीडियो को शेयर करिए और आप इसी तरह ल अबे करिए जानकारी जानकार आपको लाँ